11 अगस्त को माननीय Supreme Court का फैसला आने के बाद कि बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर किया जाए, इसी को लेकर उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में कम मेरिट वाले डीएलएड अभ्यर्थियों को मौका दिया जाए, बीएड अभ्यर्थियों को बाहर निकालकर हाई कोर्ट में नई याचिका फाइल हुई है, जहां पर हाई कोर्ट से ये मांग की गई है कि बीएड अभ्यर्थियों को 11 अगस्त को आए आदेश के अनुसार इस प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर कर दिया जाए। बड़ी अपडेट आई है, क्या है पूरा मामला समझने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो को लाइक और अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि इस मामले पर हर एक लेटेस्ट अपडेट आप लगातार पा सकें। देखिए, अपडेट है उत्तर प्रदेश से। कम मेरिट वाले डीएलएड अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की है, जहां पर बीएड अब ब्रिज कोर्स का जो मसला है ये कोर्ट पहुंचा है, क्योंकि जो उनहत्तर हजार में लगभग चालीस बयालीस हजार बीएड अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। दो साल से समय ज़्यादा उनका बीत चुका है, लेकिन यूपी सरकार ने उनको अभी तक ब्रिज कोर्स नहीं कराया है और इसी का फायदा डीएलएड अभ्यर्थी उठा रहे हैं। उन्होंने हाई कोर्ट में एक याचिका फाइल कर दी है, जहां पर उन्होंने कहा है कि माननीय Supreme Court ने 11 अगस्त को प्राथमिक से बीएड को बाहर किया है और एनसीटी के गजट को भी रद्द किया है। जबकि एनसीटी के गजट को अगर माना भी जाए तो एनसीटी ने कहा था कि दो साल के अंदर चयनित बीएड डिग्री धारकों को ब्रिज कोर्स कर लेना है, लेकिन दो साल से ज़्यादा समय बीता है, इनका ब्रिज कोर्स भी नहीं है। Supreme Court ने एनसीटी के गजट को भी रद्द किया है, तो ऐसे में इनको बाहर किया जाए और मेरिट को डाउन करते हुए डीएलएड अभ्यर्थियों को नियुक्ति दी जाए, क्योंकि जो दो साल का प्रावधान था वो बीएड ने ब्रिज कोर्स का पूरा नहीं किया है। ये छोटी बात नहीं है, इससे बड़ी बात यह है कि टीटी पास शिक्षा मित्र भी Supreme Court में एक नई याचिका डाल चुके हैं, जहां पर उनकी भी यही सेम मांग है कि इन बीएड डिग्री धारकों को हटाकर कम मेरिट करते हुए हमें 25 अंक का भरांक देते हुए नियुक्ति दी जाए। ये वहां पर अलग से मांग की गई है। ठीक है, हाई कोर्ट में एक समय सुनवाई हुई थी, वहां पर हाई कोर्ट ने कहा था कि अगर कुछ ऐसा आदेश आता है बीएड को निकालने को लेकर तो उसका जो प्रभाव है वो बीएड अभ्यर्थियों नहीं पड़े पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो गलती है ब्रिज कोर्स ना कराने की ये राज्य सरकार की है। जबकि अगर कानूनी तौर पर देखा जाए दोस्तों तो माननीय Supreme Court का फैसला है जिस पर अब यह हाई कोर्ट का फैसला बिल्कुल भी प्रभावी नहीं हो पाएगा, ये हकीकत है। ठीक है, ये जब फैसला आया था तब माननीय Supreme Court का वो आदेश नहीं आया था, इसलिए हाई कोर्ट ने यह कहा था कि अगर कोई विषम परिस्थिति पैदा होती है तो उसके लिए बीएड डिग्री धारक शिक्षक जिम्मेदार नहीं होंगे। ये सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रताप सिंह बघेल सर से बात कही गई थी, लेकिन अब ये बिल्कुल भी प्रभावी नहीं होगी Supreme Court के आगे। ठीक है, तो दोस्तों, इसी मामले को लेकर हाई कोर्ट में अपील आई है और यहाँ पर लगातार इसी पर सुनवाई हो रही है और लगातार बीएड जो भी चयनित डिग्री धारक हैं उनको निकालने के लिए DElEd अभ्यर्थी और शिक्षा मित्र दोनों पूरी तरह से हावी हो चुके हैं बीएड पर और एक ने Supreme Court ने, एक ने हाई कोर्ट में अपील फाइल कर दी है, ठीक है। और लगातार इस पर सुनवाई भी हो रही है। अभी अगले महीने में लगातार दोनों जगह पर सुनवाई लगी हुई है, हम आपको जल्दी ही उसके बारे में भी अपडेट देंगे। तो जो भी अपडेट्स आगे आती रहेंगे हम आपको देते रहेंगे। फिलहाल बीएड डिग्री धारकों की चयनितों की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि जो सभी लोग हैं, चाहे वो शिक्षा मित्र हो, चाहे वो DElEd हो, चयनित हो, चयनित हो, सभी लोग आपस में मिल गए हैं और एक साथ प्रभाव जो है प्रहार कर रहे हैं यहाँ पर बीएड डिग्री धारकों पर, ताकि किसी भी तरह इनको निकाल कर उन सीटों को रिक्त कराया जाए और रिक्त कराकर वहाँ पर कम डाउन मेरिट को डाउन कराते हुए अपनी नियुक्ति को पक्का किया जाए। तो इसलिए ये प्रक्रिया बहुत ही तेज़ी से चल रही है। तो देखते हैं इसमें आगे क्या-क्या सुनवाई में लेकर होता है। जो भी आगे होता रहेगा हम आपको अपडेट्स समय-समय पर करते रहेंगे। बस आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।